Hello friends, welcome to Extra Classes. आज के वीडियो में हम मैथमेटिक्स का कुछ फॉर्मूला लेके आए हैं जो कि Coordinate Geometry chapter पे बेस्ड है। प्रीवियस वीडियोस में हमने अरिथमेटिक प्रोग्रेशन और ट्रायंगल्स के कुछ फॉर्मूलेज एंड थ्योरम्स देखा था। ओके, तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला फॉर्मूला है Distance formula. तो पहले हम लोग ये समझते हैं इसे हम लोग अप्लाई कहाँ करेंगे। तो सपोज़ हमारे पास दो पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट है P, जिसका कुछ कोऑर्डिनेट गिवन है, तो हम लोग उस कोऑर्डिनेट को एक्स वन वाई वन मान लिए हैं। और हमारा दूसरा पॉइंट है Q, जिसका कुछ अदर कोऑर्डिनेट्स है, उसको हमने एक्स टू वाई टू मान लिया है। ठीक है, तो अगर हमें P से Q पॉइंट के बीच का डिस्टेंस निकालना हो, दूरी निकालना हो, जिसका कोऑर्डिनेट गिवन हो, तो हम लोग इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे। P Q is equal to under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे आपका एक्स वन वाई वन कुछ भी कोऑर्डिनेट हो सकता है, फोर कॉमा टू, और क्यू का कुछ भी पॉइंट हो सकता है थ्री कॉमा सिक्स। तो यहाँ पे हमने बस एक रैंडम पॉइंट लिए हैं जो कि हमारा एक वेरिएबल पॉइंट है, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो आप Distance formula लगाएंगे, P Q is equal to under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो आपको पी और क्यू के बीच का डिस्टेंस मिल जाएगा using the coordinates. Okay, now coming to formula number two, distance formula from origin. तो प्रीवियस हमने जो फॉर्मूला देखा ये भी सेम ही है, लेकिन इसका जो सेकंड पॉइंट है वो origin हो गया है, मतलब एक पॉइंट फिक्स हो गया है, क्योंकि हमें पता है कि origin का कोऑर्डिनेट हमारा जीरो कॉमा जीरो होता है, मतलब एक्स भी जीरो वाई भी जीरो। तो हमारे पास एक ही पॉइंट है जो कि हमारा पी पॉइंट है, जो कि नॉन नॉट फिक्स्ड है, जिसका कोऑर्डिनेट हमने एक्स वाई लिया है, वो कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो अगर हमें ओ, ओ से मतलब origin से लेके पॉइंट पी तक का दूरी निकालना होगा तो हम लोग इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे, O P is equal to under root x square plus y square. Okay, now coming to formula number three, section formula. जैसा कि नाम से ही आप देख रहे हैं, सेक्शन मतलब हमारे पास कोई एक लाइन है, उसको हमने डिवाइड किया है इन सम रेशियो। ठीक है, और वो जो पॉइंट है, जो पॉइंट या लाइन जिसने डिवाइड किया है उसका क्या कोऑर्डिनेट है, उसको निकालने के लिए हम लोग Section formula अप्लाई करते हैं। जैसा कि यहाँ आप देख सकते हैं इस फिगर में हमारे पास एक लाइन है ए बी, ए का कोऑर्डिनेट है x one y one, B का कोऑर्डिनेट है एक्स टू वाई टू, और हमारे पास एक पॉइंट पी है जो कि ए बी लाइन को M one M two ratio में डिवाइड कर रहा है। ठीक है, तो हमने लेट कर लिया है पी का कोऑर्डिनेट एक्स एंड वाई। ठीक है, तो अगर हमें पी का एक्स कोऑर्डिनेट निकालना है तो हम लोग फॉर्मूला यूज़ करेंगे m one x two plus m two x one by m one plus m two. अगर हमें उसी पी पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट निकालना है तब हम लोग यूज़ करेंगे m one y two plus m two y one by m one plus m two. ठीक है, तो इसको आप याद कैसे करेंगे, तो देखिए एक्स कोऑर्डिनेट हम लोग यूज़ कर रहे हैं तो उस टाइम फॉर्मूला क्या हो रहा है, एम वन एक्स टू, मतलब एम वन पहला रेशियो और एक्स टू कोऑर्डिनेट दूसरा, प्लस एम टू दूसरा रेशियो एक्स वन कोऑर्डिनेट पहला। तो आप इस ट्रिक से याद कर सकते हैं कि अगर हम एम वन ले रहे हैं तो रेशियो क्या होगा, एक्स टू कोऑर्डिनेट में जाएगा, ठीक है। और अगर हम एम टू ले रहे हैं तो कोऑर्डिनेट एक्स वन में जाएगा, और डिनोमिनेटर में आपका दोनों में M one plus M two ही रहेगा। सिमिलरली इसके लिए भी जो आपका सेकेंड पॉइंट है वाई कोऑर्डिनेट, उसमें भी हम लोग कोऑर्डिनेट एम वन ले रहे हैं और पॉइंट हमारा कौन सा ले रहे हैं, वाई टू ले रहे हैं, और रेशियो एम टू ले रहे हैं और फिर पॉइंट कौन सा ले रहे हैं, वाई वन का ले रहे हैं, ठीक है। Now coming to formula number four, section formula for mid point. तो midpoint में हम लोग देखते हैं, midpoint बेसिकली आपका यही है कि एक हमारे पास लाइन है जिसको एक पॉइंट या लाइन बीचों बीच बाइसेक्ट करके काट कर रहा है, ठीक है। तो अगर वो उस प्रकार से कट कर रहा है तो उस केस में एम वन और एम टू क्या हो जाएगा, दोनों वन इज टू वन के रेशियो में हो जाएगा। तो उस केस में हम लोग एक पॉइंट यहाँ पे लिए हैं सी एक्स वाई, जो कि किसी लाइन को बीचों बीच कट कर रहा है, तो उस सी पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट होगा x one plus x two by two, और वाई कोऑर्डिनेट निकालेंगे तो इस फॉर्मूले से y one plus y two by two simply. Okay, now coming to formula number five, that is area of triangle. तो अगर मान लेते हैं कि हमारे पास तीन पॉइंट्स हैं, पहला पॉइंट ए है x one comma y one जिसका कोऑर्डिनेट है, दूसरा बी है x two comma y two, और तीसरा सी है x three comma y three. तो अगर ये तीनों पॉइंट एक ही लाइन पे लाई नहीं करते हैं तब ये ट्रायंगल फॉर्म करेंगे, ठीक है। तो उस ट्रायंगल का अगर हमें एरिया निकालना हो कोऑर्डिनेट का यूज़ करके, तब हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे। Then we use the formula half x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two. ये फॉर्मूला हम लोग यूज़ करेंगे। इसको याद करने का ट्रिक कैसे रखा जाए, तो हाफ तो आपको लगा ही देना है, ठीक है। उसके बाद हम लोग फर्स्ट पॉइंट का फर्स्ट कोऑर्डिनेट लेंगे एक्स वन, और फिर हम लोग शिफ्ट हो जाएंगे एक्स वन से वाई टू पे, y two minus y three. फिर हम लोग सेकेंड कोऑर्डिनेट लेंगे, और हम वाई थ्री क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हमने ख़त्म कहाँ किया था वाई थ्री पे, तो वहीं से स्टार्ट करेंगे y three minus y one. फिर हम लोग लास्ट पॉइंट का कोऑर्डिनेट लेंगे एक्स थ्री, और हमने ख़त्म कहाँ किया था वाई वन पे, तो y one minus y two, मतलब one two three two three one three one two, इस टाइप से आपको ट्रिक से लर्न करना पड़ेगा। ओके, तो that's it for the chapter of coordinate geometry. Thank you for watching, have a nice day.